Hello friends, welcome to my channel Ratan Baisa ki Rasoi. तो मैं आज आपको फ्रेंड्स Minicake बनाना बताऊंगी eggless without oven. सिर्फ तीन ingredien से जो है आप केक घर पे बहुत ही आसान से बना सकते हैं। इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है। तो सबसे पहले हम लेंगे एक मिक्सिंग बाउल। मिक्सिंग बाउल के ऊपर रख देंगे छन्नी और इसमें हम डाल देंगे 12 टेबल स्पून केक मिक्स का powder. केक मिक्स का powder फ्रेंड्स मार्केट में बहुत ही आसान से मिल जाता है। इस टेबल स्पून की सहायता से मैंने 12 टेबल स्पून जो है ये केक मिक्स लिया है। अब उसी टेबल स्पून की सहायता से 2 टेबल स्पून हम यहाँ पे तेल का इस्तेमाल करेंगे। तेल आप कोई भी सनफ्लावर तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो 2 टेबल स्पून हमने यहाँ पे तेल डाल दिया है। उसी टेबल स्पून से हम 4 टेबल स्पून सादा नॉर्मल पानी डाल देंगे। सिर्फ 3 ingredien से जो है फ्रेंड्स ये हमारा केक बन के रेडी हो जाएगा। तो अब हम इसे इस हैंड विस्कर की सहायता से अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे, इस बात का ध्यान रखें। तो मैंने यहाँ पे Minicake के लिए छोटा सा टिन लिया है, इसमें मैंने बटर पेपर रखा है। बटर पेपर को जो है मैंने घी से ग्रीस कर दिया है। अब हम इस बैटर को जो है इस टिन के अंदर डाल देंगे। ये प्रोसीजर करने से पहले मैंने कढ़ाई को जो है 10 मिनट के लिए प्री हीट कर दिया था, क्योंकि हम केक जो है कढ़ाई में बना रहे हैं। तो इसको कर देंगे टैप। कढ़ाई भी हमारी अच्छे से प्री हीट हो चुकी है। नीचे मैंने तले नमक रखा है और एक स्टैंड रखा है। स्टैंड के ऊपर रख देंगे हम ये केक का टिन और इसके ऊपर लगा लेंगे ढक्कन। ढक्कन जो है फ्रेंड्स आपका परफेक्टली होना चाहिए, नहीं रहेगा परफेक्टली तो बेकिंग में जो है प्रॉब्लम होगी। तो हम इसे 25 मिनट के बाद एक बार चेक कर लेंगे। तो हमें यहाँ पे 25 मिनट हो चुके हैं। कभी कभार फ्रेंड्स बेक होने में टाइम लगता है तो आप बीच में चेक कर सकते हैं। इस तरह से टूथपिक को लीजिए, इसके अंदर इंसल्ट कीजिए। अगर ये सूखा आ रहा है तो इसका मतलब आपका केक जो है परफेक्टली बेक हो चुका है, और अगर ये गीला आ रहा है तो आप इसे थोड़ी देर और बेक कर सकते हैं। तो इसे मैंने अनमोल्ड कर दिया है और इसे ठंडा करके बाहर निकाल दिया है। ये फ्रेंड्स थोड़ा सा वीडियो स्किप हो चुका है। तो पहले मैंने केक का बेस रखा है, थोड़ा सा उसके ऊपर पानी डाला है, क्रीम डाला है और फिर ये स्ट्रॉबेरी का क्रश डाला है। तो सेम प्रोसीजर से हम इसका दूसरा लेयर भी रख देंगे। मैंने 2 लेयर में इसे कट किया है। अब हम कर देंगे इसकी आइसिंग। मैंने यहाँ पे व्हिपिंग क्रीम का इस्तेमाल किया है। मैंने बहुत से केक के वीडियो अपने चैनल में अपलोड कर रखे हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाके जो है देख सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। इंग्रेडिएंट्स जो है मैं डिस्क्रिप्शन में देती हूँ। तो इसे हम इस क्रीम की सहायता से अच्छे से आइसिंग कर देंगे। तो ये देखिए इसे हमने अच्छे से आइसिंग कर दिया है। अब ये फ्रेंड्स कोम है मेरे पास, तो इससे हम इस तरह से कॉर्नर पे थोड़ी सी डिज़ाइन कर देंगे। धीरे से हम केक को घुमाएंगे और इस कोम को जो है धीरे धीरे इस तरह से घुमाएंगे तो आप देख सकते हैं डिज़ाइन आ जाएगी। अब हम यहाँ पे न्यूट्रल जेल का इस्तेमाल करेंगे। तो न्यूट्रल जेल के अंदर मैंने रेड फूड कलर डाला है और थोड़ा सा पानी डाला है। तीनों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और हम इस केक के ऊपर जो है इस तरह से पौर कर देंगे।
तो ये देखिए, ये हमारा केक जो है रेडी हो चुका है। तो अब हम एक पाइपिंग बैग के अंदर स्टार नोजल डाल के इस तरह से व्हिपिंग क्रीम को भर के केक के चारों ओर इस तरह से छोटे-छोटे स्टार्स को जो है हम लगा लेंगे। पहले हम नीचे की ओर लगा लेंगे। केक की आइसिंग आप पे डिपेंड करती है, आपको किस टाइप से डेकोरेट करना है उस टाइप से आप कर सकते हैं। अब हम सेम प्रोसीजर से इस तरह से छोटे-छोटे मोदक के रूप में केक के ऊपर हम इस तरह से डॉट्स को रख देंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारा केक जो है बनके रेडी हो चुका है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए।